कि दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आप सब हमारी क्लास चल रही थी जैसे कि आप देख सकते हैं क्लास एट आज जो हम बतारने जा रहे हैं आठवी हमारी क्लास होगी एट क्लास होगी ब्रिगू नंदी नाड़ी एस्टोलोजी के कोर्स पर बहुत से चीजें इससे पहले हम सिख चुके और लास्ट क्लास में आई थिंग क्लास सिख्स में मैंने आपको बताया था कि किस परकार हम ग्रोहों को स्टडी करते हैं किस परकार देखते हैं कई बार हमें ऐसा लगता है कि कोई प्लैनेट एक्जॉल्टेशन में बैठा है पावर फुल है लेकिन कई बार जब हम देखते हैं कि वो किसी दूसरे ग्रह के साथ रिलेशन में होता है या एक्सेंज मे प्लैनेक सा इसके रिजल्ट हमें बड़िया मिलने चाहेते लेकिन इसके रिजल्ट हमें बड़िया नहीं मिले तो उसका करण यही होता है कि वो exalted नजर तो आ रहा है लेकिन वो अपनी power actually में खो बैठा है वो आपको उतने जोरदार तरीके से वो रिजल्ट नहीं दे पाया इसी चीज़ को लेकर ये भी हमारी class आगे इसी चीज़ पर बेज़ड है कि हम कैसे पता लगाएंगे या हम कैसे देखेंगे और दूसरे ग्रहों को कि क्या वो सच्ची में exalted है क्या उन्होंने power खो दी है या फिर अगी भी वो power में ही है देखेंगे अब तक तो आपको चार्ट बनाना आगया होगा कि कि इस पैटरन में हम चार्ट कैसे बनाते हैं और अब तक आप ये चीज़ भी सीख चुक्त होंगे कि ये houses होते हैं जोड़क साइन को रिपरजन्स करते हैं और यहां पर हम किसी भी लगन को नहीं लिखते हैं लेकिन अग कि इसका ये लगन है कि यहां से चुरू होता हमारा एड़ी वन टू थ्री फॉर फाइफ सेवन एफ नाइन टैन इलेवन ट्वल यह रिपरजन्स करता हमारा फैसेस याने की नीन राशी को इसनी चीज़ अब तक आपको किलियर हो चुकी होगी और पिर दी मैं आपको जितन सब्सक्राइब करता रहा है ताकि और अच्छी तरह से आप लोगों को वह चीज़ के लिए रहे हैं यहां पर बैठाव वीनस तर्ण तर्ण विक जुपिटर मार्श एंड रावू और यहां पर हैं हमारा केतू राव को जाने एस्टोलोजी में कहते हैं ड्रेगन हैट एंड डैट इस केतू इस ड्रेगन तेट यह राक्षष का मूँ है और यह राक्षष की पूँच है देखिए मैंने बताया कि जब भी कोई चार्ट सामने आए आपके तो सब सर पहले प्लैनेटरी पॉजीशन को आप नोट कर लिजिए कि कहां पर क्या क्या है तो देखिए यहां से हम शुरू करते हैं वीनस वीनस इस पिचुएते इन वीनस इस इन पाइस यानि की मीन राशी में शुक्र बैठा है और यह रोल नोगा यानि की मीन राशी में आपके जो शुक्र है वो उच्छा हो जाता है इस तरह से नेक्स चुपिटार जो सन है वो यहां पर इस एरी जानि की मेश राशी में जो इसकी उच्की राशी होती है वहाँ पर यह जो पिटार यानि की ब्रस्पती ग्रह के साथ विराश्मान है आगे हम देखेंगे मार्श इस तरह साइन विद रावू यानि की ड्रैगन है ल किह रावू भी तोड़ा सैयलमे है कुछ अश्टो जो अश्टोलोज मात जब की 53 जमनी या देकि मिद्धों डार्शीकों रावू का उचप्रेंट बांगते है इसमें में दिस्प्यूटर इसके ऊपर बी हम किसी क्लास में चर्शाट जरूर करेंगे लेकिंघन इस पर चर्चा करने मेरे टॉपिक नहीं है और उसके बाद हमारे रहेगे के तू बागी प्लैनेस हम नहीं लिख रहे हैं क्योंकि हमें सिर्फ यहाँ पर एक पर्टिकुलर सिपी को सिट्विशन को जानना है के तू इजिन स्कॉर्पियो सब्सक्राइब अबने क्या देखा वीनस अपनी उच राशी में है मी राशी के अंदर है जूपिटर के साथ बैटा है माश दी शुक्र की जो तोरस है यानि कि व्रिशव राशी में है और के विश्चिक राशी के अंदर विराश्वान है कि हमने वो अब तक क्या देखा कि अपने दो शत्रों के बीच में गिर जाए तब भी वह अपनी पावर खो देता है और अगर प्लेजिटे अदुशल पहर समझ चूप है ऐसे बीच मद्दे में बैठने सूरे की देखें सन के पीछे कौन बैटा है वीनस आप यहां से मानेंगे तो यह आगी होगा यहां से मानेंगे तो वह चीज लिख रहे हैं वीनस सन के पीछे है, मार्ष सन के आगे है और रहू भी उसके आगे, यही एक सिटूशन है नहीं, जो पर लिख सी हुई है जोई चीज मैंने नीचे लिख दिया, सन के आगे कोन है, मार्ष रहू, सन और जुपितल के पीछे कोन है, वीनस, वीनर और रहू दे बोट आर दा एनेमी और वी कन से दाट बिटर एनेमी और संट ये दोनों ग्रहें जो है सूरज के पक्के शत्रों माले जाते हैं अब जो सन है वो जोल्टिट है यहां पर उच्छ का तो बैटर है लेकिन वो अपने दो फ़के शत्रों के वीच में गिर चुका है अब आप इसे ऐसे वालिह जैसे माली है कि मुझह में बहुत पावर है बहुत थाकतवार है लेकिन मेरे से भी ताकतवार जो प्लेनटories से ये मेरे से ठाकत वार जो लोग है एक न मुझे इधर से पकड़ लिया अब मैं किस से लड़ लूँगा जो मेरे जितने ही ताकत वारे हैं जो सही ज़्यादा जो ताकत वारे हैं वो दो लोग प्लैनेट मेरे पास खड़े हैं वो दो लोग मेरे पास खड़े हैं दोनों ने मुझे पकड़ावा बीज में अब सोचों कि ऐसे समय में मेरी क्या हालत होगी बिल्कुल इसी तरह का लग रहा है कि sun है loosing its power ऐसी लग रहा है न कि यहाँ पे जो sun है वो अपनी power lose कर चुका है अब वो exalted नहीं रहा यानि कि exaltation जैसे powerful ग्रह जैसे अब वो result नहीं दे पाएगा यहाँ पे इस condition को देखके हमें ऐसा लग रहा है but यहाँ पर एक प्रिक है मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे थोड़ा सा पेच है आप देखिए sun is situated with the jupiter jupiter is the friend of sun sun जो है यानि कि सूरज जो है वो ब्रसपती ग्रह के साथ बैठा है और ब्रसपती ग्रह जो sun का है वैसे देखे तो यह ग्रू भी है लेकिन यहाँ पर देखे तो ब्रसपती जो है सूरज का मित्र है और यहाँ पर शुक्र का शत्रू है यानि कि यह शुक्र जो सूरे को कमजोर करना चाहरा था उसका शत्रू उसके साथ बैठा है अब यह सन यहाँ पर सूरज अकेला नहीं है यहाँ पर सन के पास वो दोस्त है जो इसको कमजोर करेगा यानि कि मेरा एक जो मुझे यहाँ से पकल के बैठा हुआ है एक पहलवान उसका जो शत्रू है वो मेरे साथ आके खड़ा हो गया वो कहता है मैं इससे देख लेता हूँ यह कैसे लिपटता है लेकिन अब इदर का भी शत्रू है अब इदर भी देखते हैं सन के आगे बैठा था राहू राहू जो सन को ग्रहन लगा सकता है उसका शत्रू है और मैंने आपको बता था कुछ अस्ट्रोजस इसको यहां पे उच्छका भी मानते हैं बड़ यहां पर सन का जो प्रबल शत्रू है मार्श बिटर एनिमी वो यहां पर राहू के साथ बैठा है राहू यहां पर अपनी सारी पावर हो चुका है यानि कि मुझे जो दूसरा पैलवन मुझे जो यहां से पकड़ के बैठा था उसको उसके शत्रू ने पकड़ लिया इस पैलवन को इसके शत्रू ने पकड़ ल अगर आप यहाँ पर देखें In this situation Sun will not lose its power यहाँ पर Sun अपनी power lose नहीं करेगा Sun की exalted power उच की power Sun की यहाँ पर बनी रहेगी क्योंकि Sun is the Jupiter तो Sun के साथ Jupiter और राउ के साथ मास नहीं आकर पूरी कहानी को पलट दिया यहाँ पर तक्ता पलट हो चुका इस चीज़ को आप समझी अब यह तो अभी तक हमने इस स्थिति को पता लगाया कि यह ग्रहों की स्थिति क्या है अब इसको हमने पढ़ना है अब इसको कैसे पढ़ाईगे देखी मान लिजे कि यह में चाटता अब अगर यह जाता तो हम हम यहां पर क्या जाते हैं जान क्या रिपेसेंट करता है जान क्या पादर और अब ये नेटी तो हैर वी केंजे दैट अब ये पादर अब इन एटी will have good image and respect in the society and good fortune and respect good fortune and यानिकि अच्छा भागे वाला इस जाता का पिता होगा हम एक चीज और जानते हैं सब और सो रिप्रेजेंट इनारिय अस्रोजी और सब्सक्राइब यानिकि बेटा यहां पर हम जानते हैं कि सब्सक्राइब कोई क्लिफिक परबाव नहीं रहा है सब्सक्राइब पूरी पावर में है तो आप यह भी कह सकते हैं कि नेटीव विल है वन में चाइड एक में चाइड इस जाता का होगा हूं विल भी और सो और गुड पॉर्चुन वो भी अच्छे वागे वाला होगा एंड विल भी नोल एज गुड पर्सन इन दी सोसाइटी वो भी अच्छे नाम से अच्छे व्यक्तित उसे जाता का जो बेटा है वो भी सोसाइटी के अंदर समाज के अंदर पहचाना जाएगा कि यह अच्छा व्यक्ति है इसका बेटा अच्छा है इसके पिता अच्छे दे इस तरह से यह जो संध है यहाँ पर अपने पूरी एग्जॉल्टेशन पावर वो दिखाएगा यह हमने इस स्टड़ी किया कि अगर यह मेल चार्ट था मान लेजिए कि अभी अगर फिमेल चार्ट होता तो तब हम इसे कैसे स्टड़ी करतें इसे दो माल नहीं कि फिमेल चार्ट का अब फिमेल चार्ट के हम किसा कंसिडर करते हैं वी कंसिडर्ड़ ग्रियांस इस इस दा फिमेल ने टीप याने की जाती का को देखने के लिए फ़ल ने के लिए करें कि लिए हम वीनस को सड़ी करते हैं कि वीनस के आगे कॉन है सन जुपिटर उसके आगे मार्शन रहू अब आपने के सटी करना है कि वीनस के आगे जो बैटा है सन प्लस जुपिटर यहां पर सब्सक्राइब यहां परसन है, is the father of this female. यह इसका father है. तो फिर से वही that her father will be a good person with good person or known as और known as आप इसे कह सकते हैं कि known as good character यानि कि वो अच्छे चरित्र वाला व्यक्ति होगा, आप इसे इसको समझ सकते हैं. Sun यहां पर इसका father की तरह है, तो यहां पर भी जो Sun है, वो अच्छे भागे वाला, अच्छे चरित्र वाला व्यक्ति होगा, उसका समाज में अच्छा नाम होगा. अब यहां पर हम मार्श को कैसे भी consider करते हैं? यहां पर हम अच्छी तरह से जानते हैं कि जो मार्श है, वो फिर्मेरी चार्ट में उसके हैस्ट्बेंट को represent करते हैं. अच्छा यहां पर यहां पर जो मार्श है वो रहु की वजगा से थोड़ा शाभा कंजोर हैं. तो आप इसे कैसे देखेंगे कि हर हैस्बेन में फेज प्रॉब्लम्स इन इस लाइफ बट लेकिन यहां पर मार्च को सपोर्ट मिल रही है उसके पीछे जो बैठा है सन और जुपिटर और यह सन और जुपिटर कौन है इस जाती का के पिता इसका अच्छा भागे But Good Fortune Or Father Of Of this Female Native Will Help Her Husband to solve all his issues her husband may face problems in his life उसका husband अपने जीवन में problems को बहुत से problems को face करेगा but the good fortune इस जातिका का जो अच्छा fortune है इस female lady का जो अच्छा fortune है और the father of this female और इस जातिका के जो पिता है female will help her husband ये इसके husband को मदद करेंगे to solve all his problems created by the राहू राहू के जरिये पैदा होने वली सबी समस्याओं से जूजने के लिए इस जातिका का जो good fortune है इसका जो अच्छा भग्य है इसके जो पिता है वो इसके husband को यानि की अपने दमाद की पूरी तरह से वो मदद करेंगे तो ये था चार्ट को पढ़ने का और समझने का तरीका और मुझे लगता है कि बहुत से बाते clear हो गई होंगे बहुत सी चीज़े आप को समझ में भी आगे होंगी तरीका तरीका तक यह हम एक थोटा सा एक्जम्पल लेते हैं और उस एक्जम्पल से हम थोड़ा सा और समझने की इसे कोशिश करते हैं ताकि और हमें थोड़ा चार्ट को study करना आजाए वैसे तो अब तक आप समझ गए होंगे और बहुत से लोग हो सकता है इस चार्ट को study भी कर लें मैं एक प्रेट के लिए रुपता हूँ चार्ट आपको स्क्रीन पर निजर आ रहा है पटापट आप थोड़ा सा पटापट सोचिए कि इस चार्ट को study करके हम क्या देख सकते हैं देखिए सन विद बीनस उसके आगे मार्श है और फिर जुपिटर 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 इन लियो सिंग राशी में ब्रस्पती ग्राइब बता देता हूँ मैं लिखे नहीं आपको वैसी बता हूँ है सन अपनी एक्जोल्टेट राशी मेश में बैठा है शुक्र के साथ मार्श इसन तौरस मार्श वरिशब राशी में बैठा है जो शुक्र की राशी है हमें फट से पता लग गया लिखने समय ही चीज़े होते हैं कि हमें जो चीज़ द्यार में नहीं आ रहे है ते वह किलिए हो जाती है मार्श इसन वीनस साइन वीनस इसन मार्श शुक्र मंगल की राशी में है और मंगल शुक्र की राशी में बैठा है वह सन की राशी के अंदर है तौरस की राशी में ब्रसपती ग्रह बैठा है यहां पर Sun exalted है लेकिन वो अपने शत्रू देखिए शुक्र उसका शत्रू है और अच्छा खासा शत्रू है Sun यहां पर Venus के साथ बैटा है यहां पर Sun की थोड़ी सी जो उचता है वो यहां पर disturbed हो रही है पूरी तरह से अपनी उचकी पावर को लेकर नहीं है सब्सक्राइब करने लिए लेकिन फिर भी वीनग इन दोनों का ही शत्रू है इसलिए यहां पर Sun अपनी पूरी पावर के साथ यहां पर नहीं बैठा है यहांने कि इन दो फॉर्स और हम जानते हैं कि संट जो है क्या रिप्रेजंट करता संट रिप्रेजंट दी नेटिव अब मान लिजे कि में चाहिए तो यहां पर हम क्या कहेंगे कि पादर ओफ इस नेटिव में फेज मैनी प्रॉब्लम्स इन इस फॉस्ट लाइफ फॉस्ट पार्ट ऑफ लाइफ अपनी जंदगी के जो शुरुवाती हिससे है इस जाता के पिता बहुत सी समस्यों से उन्हें जूजना पड़ा होगा उन्ह का जब आधी जंदगी बीतने के बाद जब मार्ष में चला गया और मार्ष यहां पर गया है और यहां पर संपावर बढ़ गई है क्योंकि मार्ष जो है वह सन का एक मित्र है और दूसरा संब अच्छी खासी पावर लेके बैटा तो यहां पर जो सन की पावर है सूरे की पावर है वो उसमें बड़ाउतरी हो गई है इसकी अपने पावर प्लस मार्श की पावर यहांपर मिल गई है तो हम क्या कहेंगे कि in the later or in the next half of his life son यानि की father of this native will be in good position with good name and good fame and with good achievements उनको अच्छा नाम मिलाओगा अच्छा फोर्च न अच्छा भागे का साथ मिलाओगा एक दो तीन चार पांच जुपिटर यह से फिफ्ट रिलिक्शन में है अच्छी है उन्हें भागे का साथ मिलाया उनकी परमोशन होई और करेंगे जब यहां पर利नर्श का एक्षा IV हो जाएगा ऐसे यहां से आगे वी दो फॉर तो यहां से दित इसक्कुण तरह नियली यहलियारी की जब संट अच्छी पोचिशन में होगए जब बीनस और मार्श एक्सेंज हो चुका तब इस नेटिश को जातव बहुत अच्छे रिज़िट मिलेंगे इसको अपने पिता से बहुत अच्छी वेंट मिल सकती है अपने पिता से इस जातों को बहुत सपोर्ट मिलेगा और यह भी सुसाइटी में अच्छा नाम कमाएगा अच्छा येश और ख्याती प्राप्त करेगा क्योंकि यहाँ पर संड जो है वह मान समान ख्याती येश कीरती इन चीजों को भी रिपेजेंट करता है तो इस तरह से ग्रहों को सब सबसे पहले बार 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 के बता रहा हो जब भी कोई चार्ट है सबसे पहले जिस्ट राइट डाउन दी प्लैनेटरी पोजिशन सबसे पहले पहले प्लैनेटरी पोजिशन को अब लिख लिए कौन सा ग्रहें किस राशी में है उचका है नेचका है उसके दूसरे ग्रहें हमें यह चीज़ें देखने बहुत जरूरी क्योंकि जब तक हमें इन चीजों को समझ नहीं आएगी हमें आगे स्टड़ी करना बहुत हमारे लिए मुश्किल हो जाता है यह चीज़ें बहुत जरूरी है एक बार प्रैक्टिस करते चले जाएंगे देख लेंगे तो फिर आपको लिखने की जुत नहीं पड़ेगी फिर तो कोई चार्ट आपके समने आएगा और विदिन सेकेंड आप सारी चीज़ें हम चाहिए तो आज की हमारी जो क्लास है वह आज मैं उसको यही विराम देता हूं और मैं चाहूंगा कि आप जो मैंने चार्ट दिया पर ने एक दो बार और खुछ से बना के खुछ से स्टड़ी करने की कोशिश कीजिएगा और मैं फिर से कहूंगा कि अभी यह चीज़ों करने के बाद आपको ब्रिगू नंदी नारी एस्टोलोजी से हम कैसे दूसरे चार्ट की परडिक्शन करते हैं से बहुत से चीज़ आपको समझ माने लग जाएंगी और आने लग गई होंगी और जैसे जैसे हम थोड़ा सा और आगे चलेंगे आपके सारे जो ज्यान बोलाने के आपको पूछना है कि जोद पड़े फिर भी कुछ पूछना चाहेता मुझे वाट्स अप पर कमेंट कर सकते हैं आप स्ट्रेट परवर्ड वह से पॉन कॉल करके भी आप पूछ सकते हैं कि जाए बाताब